हेलो फ्रेंड आज की क्लास में हम लोग पाइप एंड सिस्टन यानि की नल और होज का टोटल सिक्स टाइप प्रस्ट जो पूछे जाते हैं वो सभी छवो चवो टाइप अभी करवा देंगे तो आप अगर पूरा वीडियो देख लेते तो इस चेप्टर से चाहे कोई भी ए दूसरा तीसरा चौता पाचमा चटा चाहँ टाइप भी देख लो पूरा वीडियो में समाप्त कर देते हैं देखें पहला टाइप हाँ यह जो है बुक आपका है अगर बात करेंगे तो सगी रहमत बुक का कुस्टन है सोरी सगी रहमत का भी करवा दिये हैं लेकिन यह है सगी रहमत का अगर आप पढ़ना चाहते तो सर्च कर यह पाइप एंड सिस्टन माश्टर वीडियो सफलता एक्स्प्रेस आपको पूरा वीडियो मिल जागा मस पढ़ सकते हैं देगे यह क्या कहता है कुस्टन बहुत आसान होता है अगर आप टाइम और वर्क वाला चिप मिल में भरेगा बहुत आसान कुस्तन है क्या करना आपको 2 टोटी में से एक को मलो ए यह बरावर असी मिलेट में पर सकता है और बी बरावर मेरा कितरा में एक सब बीस मिलेगा आप इस दोनों का एल से ले ले ना ठीक तो यहाँ पर 0000 हटा दो आट और 12 के लसम क्या हो और यह जो है आपका वहना इंहीत में यह भरने कि प्लस भरत हैं तो तो यूणीट गुंट replicate कि रपतार से बरेगा तो पांच से भाग लगा दो तो पांच चो के बीस पांच चानी से नहीं कि अड़ तालीस मिनट का समय लेगा आपको अगर समझ नहीं आए तो अभी दूसरा कुशन इसीत रखा होगा ठीक है हर टैप में इस तरह से कुशन है और बन जाएगा आप अग है किромetco 13っち को 120 की को 12 घंटा 15 घंटा बहुत है 12 ग्रावर कितने में घर सब्सक्ता टेक्व बरावर कितने में 15 घंटी avoir 15 घंट के ciao 17 flight इंवह अब इसको बाग लगा तो 20ishes अ disent 2018 अ तो चार पुर्णा 32 बटा 37 घंटे आपका आंसर हो जाएगा यह दू नमर बन जा उसी तरह से आपका तीसरा नमर सवाल दिगे क्या गाता है कि दो नमर भरी तालाब को किसर गंटे taught कितना होगा सो पांच चार नौ यानि कि कहने को मतलब 9 उनिट खाली कर रहा है और टोटल भरा हुआ अगला कुसर दिखे टाइप टू का जब एक नल पानी भरे और दूसरा नल खाली करें यह भी बहुत अच्छा कुसरन होता है इस टाइप का कुसरन दिखे क्या करते हैं दिखे उस अब नौर्मल कुसरन दा थोड़ा हम फास्ट कर दिए लेकिन यहां पर थोड़ा सा आपको हम समझा के चलेंगे चीज़ें असान करके अब दिखे पाइप यह किसी टंकी को 6 गंट चाहरा है और तीन यूनिट में खाली हो रहा है इसका मतलब सर यह एक उनिटी तो भर पा रहा है वो हर घंटे में एक उनिटी तो भर पा रहा है और टोटल यूनिट है मेरा 24 टोटल चमता है केपसिटी है 24 तो इसको इससे भाग लगा दो यानिकि 24 गंटे का समयले लेगा हमारा दोनों भरने में अगला को सनी सीधरा देखिए समझ भाज आ जाला पूरा बने रहो अंत तक देखो तब ही समझ भाएगा नहीं तो नहीं आएगा फिर प्रोब्लम देखो तो इसको भाग लगा दो दस एक अगा यह एक बार में यह फाली करेंगा हर घंटा में अगला करेंगा दस घंट का समय ळेलेगा तो Fresh了 theland growing क्षान क्या कात़ давай हुए कि पाइप ऐचंकी को 20 मिनटमित कर सका यदि puntos साथ कोल दीया घाए तो वह कितने मिनट में भर जाएगी ठोड़ा से यहां पे आपको समझे दिखुँ धियान से कितने मिनट में भरता है 20 मिनट में ठीक है पाइप भी उसे 30 मिनट में भरता है तीस मिनट में भरता है यह तक हो गया जबकि पाइप C भरी टंकी को एक घंटे में खाली कर देता है C मिल के उसको भरी टंकी को एक घंटा है एक घंटा कितना मिनट लिखना है उसके बाद इसका एलसम लेना है एल से मेरा 60 आएगा 20 तिया 60 30 दुना 60 शाट एकम 60 ठेक है ये दोनों क्या कर रहा है भर रहा है और ये क्या कर रहा है खाली कर रहा है तो टोटल दोखो तीन और दू यानि कि ये जो है ए पलस बी मैनस सी हो रहा है तो तीन दू पांच ये दून जोड़ेगा पांच हो जगा एक खाली करेगा तो चार की छमता से भरेगा चार यूनीट भरेगा हर एक मिनट में ठीक है तो एक मिनट में अगर भर रहा है तो चार से इसको भाग लगा दोगे तो कितना होगा 15 चुके साथ यह नहीं कि 15 मिनट का समय ले लेगा ये आंसर हो जाएगा क्योंकि सर तीन धाड़ थाड़ है और युदू नमर नल एक सी होज को 60 मिनट में था नल भी उस्से 75 मिनट हो जाता है तीसरा नल नल को एक साथ खोल ने name पर होज 50 मिनट में भर जाता है वतने ये तिस्र 170 ऐस्ड़ आ को साथ 100 मिनट में आर दो करता है ततब्स पाला ये साथम जार da दोनों नल को एक साथ खोल देने पर हो ज़ 50 मिनट में भर जाता है। एक बात बता हो, तीसरा बंख उसको खाली करता है, अब दोनों नल को एक साथ खोल देते तो 50 मिनट भर जाता है। काने का मतलब यहां पर क्या करना होगा A plus B है जोनों भर रहा है अब तीसरे अनल उसको खाली कर रहा है यानि कि माइना सी तब जाके पचास मिनट का समय लिया ये लिंग बिज का है इसका लिए लिलो कितना है लिए लाना चीए 300 300 आई ज़िरी जिट sìरो बिजा तो शो 35 75 दो चोके 2ा 1,25 तो चोके 300 उख पर भर में ठेके अब योनला भर रहा है 5 4 9 भर रहा है और ये मेरा खाली कर रहा है A plus B का मान तो total unit कितना ह quê 3 unit आएगा 3 unit तो 5 4 9 9 मारे फाले 6 bend Thai unit में ठोटल भर रहा है तो तीन से इसको भाग लगा दो आपका तीन सो लिग दो बटा तीन सो लिग दो बरावर एक सो मिनट आपका समय लिए आसान है जी बिलकूल असान है जिए ज़्यादा टेंसन नहीं लेना जो करते जो बन जाएगा ठीक है पूरा वीडियो देखो न समझ माँ जाएगा फिर दोबारा समझा देंगे अगर दिखकते काहीं भी कॉमेंट करना फिर से बताएंगे यह कुछन क्या काता है कि आपकी थोड़ा सा कुछन बड़ा करतू है क्या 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 कि नल एक टंकी को पॉछ घंटे में तो था नल भी उसे बीस घंटे में भरता है धियार से समझ दोनों नलौक एक साथ खोल दिया जाता है तो पूरी टंकी में एक च्छेद होने कारान भरने में 30-00 और अधिक समय लगने का मतलबा पले दोनों भरता है कितना इतना में यह देख लेता है तो बीस को अगर हम पांस से भाग लगा देंगे तो चार घंटा का समय लेगा इसका मतलब यह जो चार घंटा हुआ यह दोनों भरने में समय दिया लेकिन एक नल ऐसा है सी जो है उसको खोल देते हैं अगर तो वह समय लेता है आधा घंटा ज्यादा लेता है आधा घंटा तो को 30 मिनट को हम लिख सकते हैं एक बटा दू चार घंटा का समय लिए तो चार पलस एक बटा दू यह कौन लेगा सी तो चार पलस एक बटा दू का मतलब क्या हुआ नो बटा दू चार दूना आठ एक नो बटा दू नो बटा दू यहां से लिख दो नो बटा और इसको इससे बाग देएंगे तो नौ चोक छतिस आर दूसरे गुण नहीं हो जाएगा ठेक कैसे देखो धियांब से अधर यहां पर चत्थीस है और आगर हम नौ बटा दू करेंगे तो क्या हो जाएगा बराबर चत्थीस गुणा दू नहीं हो जागा पलट नहीं जाता तो जाता है तो नौ चोग छटीस चार दूना आठ इसी तरह यहां करेंगे नौ चोग छटीस दूसरे गुना कर दो दूसरे आठ यह सब चीजना माइनिम भी से सेट करके रहे जाम में फटा फट बना देना तो नौ यूनिट यह नौ यह नौ यूनिट भर रहा रहे है एक आ पांच गंडम ड़ना चार गंडम दोन भर रहता है अच जब तीस मिनट और अधिक समय लगता है इसका मतलब यह हुआ कि सर तीस मिनट अधिक समय लगता है व्क खालीकर रहता है तो इसका मतलब हो मैंना सुझाएगा तो इस तरह से थोड़ा सा आप दिमाग लगाओगे तो बन जाएगा ठीक है अरे भाई सी 30 मिनट और धीक समय क्यों लगता यो कि वह खाली कर रहा है ठीक चलिए अगला कुश्चन है कि जब बीच में ही किसी नल को बंद कर दिया जाए या खोल दिया जाए पहला कुश्चन टाइप फोर का एक टब को नल ए 12 मिनट में तथा नल भी उसे 15 मिनट में भार देता है यदि दोनों को एक साथ खोल दिया जाए और तीन मिनट बाद एक को बंद कर दिया जाए तो सेस टब को नल भी कितने मिनट में भार देगा ये यह कि दिःग दियए और ती मिनुट बाद एक को बंद कर दिया है ठीलाल इसामेषॉ आप कहते है यह हों अब गात निक्रमस कर दिया जाए हॉन हो थे मस् transit है उसको इने बद पद बहु हुई इसका मतलब यह हुआ कि तीन मिनट तक तो नोक्त कर रहा है और तीन मिनट तक नौग ना तीन कर देंगे। 27 यनि कि 27 तीन मिनट में है रहीं स्थाइस को घटा देंगे। तक कर दिया जाए तो डिन की रवरेगा चारबतार से तो चारबता देखो दो नमर क्या करता है कि दो नल किसी होज को कर्मसर 6 गंटे 8 गंटे में भरते हैं दोनों को एक साथ खोल दिया गया पहले नल को कितने गंटे बाद बंद कर दिया जाए कि पूरा होज 4 गंटे में भर जाए एक बात बताओ यहाँ पर देखो सेम कोशन नहीं लग रहा ह हान लेकिन हाँ यह टायप 4 का पहला कुशन था और यह टाइप 3 का दूसरा कुशन हैं फोड़ा थे चेंज कर रहा हा ह। लेकीं बनेगा कैसे व चीज सीकू जोक धियान से कह रहा है कि कि दोन राधी होज को करते हैं आठ घंटे मरता है यानि कि ए मौन लेते एक नल को छो घंटा अभी मौन लेते हैं आठ घंटा बरते दोनों को एक साथ खोल दिया गया दोनों को एक साथ खोल देते हैं दोनों को एक साथ खोल दिया पहले नल को कितने घंटे बाद बंद कर दिया जाए कि पूरा होज चार घ तक कोई दिक्त नहीं हुआ कॉर बंद का नL को कितने गंट बाद कर दिया जाए को बंद कर रहे हूं पहले नल को बंद कर रहे हैं चीज है तुम्हें समझ में आगे जाए अगर बंद हो रहा है उसका मतलब तो सुरू से से लेके अंत तक काम किया है शुरुवात से लेके अंत तक काम किया इसने भर दिया है पहला नल को बंद कर दिया है तो और समय ले रहा है टोटल भरने का समय चार घंटा इसका मतलब इसने चार घंटे तक तो काम टोटल करिये दिया अगर यह चार घंटे तक इसने काम किया है तो बच्चा मेरा 12 और ये 12 उनिट है क्या होगा ये 12 उनिट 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 क् गता देते बोलते हैं एग जंटा पहले बंद आ प Sug Yes और जमात कि यान सब्सक्राइब था कि अनियम ऊसिए डिप गंड़े ने पर कितने चंजे काकूलता वहां पर था बात, यहां पर था आपका बात, कितने घंटे बात, यहां पर आपका पहले, इस पर धियान देना नहीं तो फिर गोशन गलत हो जागा, दूसरे नल को बंद कर दिया जाए कि पूरी टंकी को कुल पाँच घंटा लगे, बनो बन जाएगा, यह किसी को 10 घंटा मे यह बराबर हम लिख दिये 10, तता नल भी उसे 8 घंटों में, भी बराबर लिख दिये 8, 10 और 8 का आपको एलसम लेना होगा, 10 और 8 का एलसम कितना होगा, 40 होगा, 10 चुके 40, 8 पंचे 40, यह हो गया हमारा, आपका दोनों को एक साथ खोल देने पर कितने घंटे पहले दूसरे नल को बंद कर दिया जाए, दूसरा नल का मतलब इसको बंद कर रहे हम लोग ठीक है, बाद एक जामेना आप क्रॉस लगा दिना समझने के लिए बंद कर रहे है, वही हट रहा है, अगला काता है कि दूसरे नल को बंद कर दिया जाएगी, पूरी टंकी को पूल 5 घंटे अब 5 वाला इसको जरूर किया होगा, क्योंकि A ने तो टोटल B से उनिट भरा है, शुरू से लिए अंत तक, ठीक है, A तो बंद नहीं कर रहे है, बंद कर रहे है, B को तो B को जब बंद कर रहे है तो उसका बचा काम रहा, 20, अब 20 को अगर हम 5 से भाग लगा देते तो 5 ओक अब 15 का मतला पहले बोला है, कितना गंटा पहले, तो पहले के लिए आम लोग घटा देंगे, पहले के लिए क्या करेंगे, टोटल समय में जो घंटा में बाद बंद किया, उसको घटा देंगे, पाल में 4 जार जाएगा, एक गंटे पूर वह आपका, इसका अगला कुस्ष लेटर पाणी आता है अब करता है कि यह भाग भरने भरा हुआ बात करते हैं तो 135 लेटर पाणी आता है तो यह चीजा आपको समझना पड़ेगा इसका मतलब यह हुआ कि सर हम इसको लिख सकते थे ऐसा कैसे लिख सकते तो ध्यान देना हम इसको लिख सकते थे यह सर एक बता चार व्राबर मारा 11320 लीटर है 168 मना 4 यह टोटल को बताता रीचार और यह बहाए भरा हुआ इक बताता है यह आनिकर पूर बहा कितरह हो जागा एक ब्हाग ऊहले हो जागा मेरा 130 गुना चार ठीक है तो टोटल पॉरे चमता पूरे टंकी की चमता कितना हो जाएगा इसमें 540 लेटर पॉनी अभी तो बताएगा आपको चार भाग में जो बता बता है तो यह 540 नीचे लिख देंगे और पॉरी टंकी भरने के लिए कितने लिटर पॉनी और डालना पड़ेगा बताओ यह 3210 में तो टोटल रा बातो टो टीर होता है कि आ अधो के ऑड चाली है इसका मतलब यह खाली है यह मेरा क्या है इसका मतलब टोटल में तीन भाग ही मेरा ख Clap टो टोटल है दस में तीन अगर खाली है तो भरा है मेरा और झालक काता है की तीन सो पल्चास लीटर पाणि भरा है इसका मतलब साथ का महन हमको दिया है अिस जो पचास है तो कता टंकी भरने के लिए कितनी लेटर पाणी डालना पड़ेगा 3 खल यह तो 3 का मान चाहिए हमको 3 का मान चाहिए कितना गुना ही देख लो 7 गुना 5 इनकि 735 इसको भी गुना 50 कर दो तो पाँच्टिया 15, 150 लेटर पानी चाहिए अगला कुस्सन दिखे टाइप 6 में आज़े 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 हम लोग टाइप 6 का पहला कुस्सन अच्छा कुस्सन है दियान से समझेगा क् professions काता है कि दो पाइप किसी टंकी को अलाग अलाग 20 मिनट के लिए खोला जाये तो पूरी टंकी कितने मिनट में भाद बता है इक बात बताओ धो फैर वर pos. कितना मिनट में 20 मिनट में बिई डिय। । अ मिनट इसको खोला गिया है एकन इसको खोला गिया है यह चीजिएह आपको समझ जुना जाए । एक मिनट इसको खोला भी बार कर से तार एक मिनट यहुआ हम फरन हम भरना कितना है 100 अगर ऑन्हेंड Straw सुमझना बात को इसको किसे गुणा करें एक सुग जोग करना कि हमारा एक सव हो जाए या आसपस पहुंचाए तो कहोंगे सर 11 से गुना कर दो एगर नमा 99 यूनिट हो जाएगा इधर भी गुना कर दो सर एकर क्योंकि बराबर के दोनों तरफ आप गुना कर सकते हो ठीक है इधर बर तो 11 दूना यह हो जागा मेरा 22 मिनट और यह हो जागा एगर न नROब है युनिटी बचा हुआ है और एक युनिट बचा हुआ है सो युनिट टोटल है तोटल यूनिट मेरा 100 है एक कि लिए टो कौन जाएगाह भरने के लिए तो । influenced भी पे हि काम मिनटेद आप अब अगला कुशन देखिए इसी तरह का है यह भी बनाते हैं देखिए दिखिए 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 क्या कहता है एक नल किसी हौज को 10 मिनट में भरता है जबकि दूसरा नल उसे 12 मिनट में खाली करता है यदि खाली हौज में दोनों नलों को बारी-बारी से एक-ख मिनट के लिए खोला जाए तो हौज कितने मिनट में भरेगा देखिए यह भी बहुत अच्छा कुशन है इसको कैसे बनाएंगे काता है कि बारी-बारी से किदिन एक नल किसी हौज को 10 मिनट में भरता है यह खाली हौज में दोनों को बारी-बारी से खोला जाए तो बारी-बारी से एक-ख मिनट के लिए खोला जाए तो हौज कितने मिनट में भरेगा बहुत अच्छा कुश्चन है आपको सबसे पहले इसका एलसन ले लेगा कितना ले लो 60 दस चक साथ 12 पंचे साथ अब एक बात कितने मिनट में बात को कि दोनों को एक साथ खोल जाए तो कितने मिनट में भर दो तो हमको पता है चेनरली आप लोग क्या करोगी सर यह एक यूनिट भरेगा इसको 60 से गुना करतेंगे इसको भी साथ से गुना कर देंगे तो इसका मतलब मेरा इसका मतलब यह हुआ सर कि लास्ट वाला जो एबी साथ में कम करेगा ना तो उसका बी से हमको निकलवाना नहीं है पानी निकलवाना नहीं है सीर्फ एको भरा है भरा और बंथ कर दिए क्योंकि कोसण ही बोला कि कितने मिनट में भरेगी बहरेगी की बात किया है ना हम क्या करते यह इसको इसको 54 में खाल है इसको भी 54 से गुना कर दो तो 54 दूना हो जाएगा मेरा 108 और यह हो जाएगा हमारा 54 यूनिट एक 108 मिनट में मेरा 54 यूनिट भरा ठेक और अगला जो एक मिनट गया भरने के लिए वो क्या कर रहा है एक मिनट जब आगी गया न तो 109 मिनट लिया समय और इसने फिर यूनिट भर दिया तो 54 कितना हो गया शाट यूनिट मेरा आंसर यानि कि 109 मिनट आंसर हो गया आपको सबसे पहले ए बरावर 10 दिया है बी बरावर आपको दिया है बार ठेक आपने 10 बार केलिसम 60 निकाला दस चक्साट बार पंचे साट आपको पता यह भर रहा है यह मैनस कर रहा है चोप पांच एक हुआ एक तो बर दिया एक बात बताओ जब आप टंकी है मेरा माल लेते हैं कि एक टंकी है एक हौज है अब क्या कर रहा है यह हमारा 6 यूनिट भर रहा है यह क्या कर रहा है इधर कर दिये खाली करने का यह भरने वाला है समझना बात को यह भर रहा है इधर से पांच यूनिट जा रहा है पांच यूनिट जा रहा है तो इसका मतलब हर एक मिनट में कितना भर पा फ़िता कि यह कि एक बार आपने च्छ हो वर तो फ़र दिया पटाइए पर अगे जैसे बढ़ते हैं अगला मिनट फिर अगला पर दिया अब फिर क्या करते है अगला भरने के बाद पिर बंकि अगला मीनट जा रहा है खाली करने के लिए यह जा रहा है तो, लास्ट में नहीं करवाएंगे क्योंकि मेरा तंकी अल्रेडि भरी जायेगा वी से खाली नहीं करवाना है इसका मतलब यह हुआ सब्सक्राइब कर देना तो क्या हो जाएगा अब एक बात बताओ एक मिनट के बराबर हो रहा है मेरा एक यूनिट एक यूनिट इन भर रहा है तो हमको भरना लाश्ट के बात है लें रहा यह बंद कर देंगे इसका मतलब यह हुआ सर कि हमको पाराइब कैने शावन रहा है तो फोन से बराबर के धुन कर दो चवण से चवण दुनना हो गया 108 आइधर भर गया चाहिवन यूनिट टेक अब एक बात बता हूँ 108 मिनट में 54 भर पा रहा है अब क्या करते हैं लास्ट में जाके यह काम भी भी खता हुआ फिर अगला गोड़ा एक करने गया तो वह चोई उनिट भरेगा तो एक मिनट में वह चोई उनिट भरेगा यह कुष्ण अच्छा है और यह कुष्ण आपको पक्का परिशान किया होगा चीज़ें ऐसे समझना 120 उनिट अंसर देखें नहीं आप आना एक जाम में अगला कुष्ण दिखिए अब टाइप 6 का B नमर है दो नल एक साथ किसी तलाब को 12 घंटे में भरते हैं यदि अकेल यदि अकेला पहलानल से 20 से घंटा बरते हैं यदि अकेला ए बराबर 20 से कंच हाइं वह 10 सब्सक्राइब करने का मतलब यह ना आपको माइट से कम करना यहां लिखना नहीं है यह यह समसिखाए तुमको तो तो टोटल एपलस वी ब्रापर पर पांच है यह का वेल्यू तीन है इसके जगव किया रखें है कि हमारा पांच हो जाये तो रहेंगे इसका मतलब बी की चंता दू है अब काता है कि टूसरा कितने गंटे बरेगा टॉटल है साथ साथ को भरवाना है 20 से वर वा दूसे दूसे कर्वा दूसे तीस क्या घंटा तो गंटा सब्सक्राइब बिल्कुल आसान को सब्सक्राइब क्या काता है कि एक टंकी की पैंदी में दो छीद्र है ठीक है दोनों एक साथ खुले राने पर टंकी 6 गंटे में खाली कर देता है काने का मतलब छीद्र वला व्यसक्राइब देगा एक प्लस लीया 2 गंटे में खाली कर देता है यह बराबर कितने गंटे में खाली करता है 15 गंटे में खाली करता है तो अकेले दूसरा कितने गंटे में खाली करता है रहे बी वाला का चमता चाहिए तो च्छोर 15 केल सब निकाल दो 30 ले लो लेते जो और अच्छे से कॉपी में बना लेना फेर कर लेना और एक्जाम के टाइमे रिवियन करना ठीक है कैसे लगा कमेंट करके बता ठीक है उमीद करते हैं आपको यह से सन अच्छा लगा होगा थोड़ा सन क्या कि फाश्टली थोड़ा पढ़ाएं आपको क्योंकि चीज झाल करते हैं अजयोफा झाल करते हैं और संसाथ चीज़े से काम बना खेरियं लूप त्टवाएं इन अशलू से की ब खसे हैं।